तो दोस्तों welcome back. आप लोग सोच रहे होगे कि मैं वीडियो नहीं बना रहा, तो भाई वीडियो क्या मैं वीडियो बनाऊँ, हर बच्चा यही सेंड कर रहा है कि मेरी फाइल लैप्स होगी, मैंने टाइम पे रजिस्ट्रेशन नहीं किया, रिन्यू नहीं किया, तो हमारा भत्ता कैंसिल हो गया, हमारी फाइल रिजेक्ट होगी। ये देख लो यहाँ पे, ये देख लो, चाहे ये क्या मैसेज आ गया थोड़ा, अरे अच्छा ये तो मेरे पेपर आ गया, अरे ऐसा ही चलना है। अच्छा ये है, ये देखो यहाँ पे भी आ गया कि your senior secondary application is rejected. आपने भाई रिन्यू नहीं किया तो रिजेक्ट ही होएंगी दोस्त, चाहे आप कुछ भी करवा लो, ठीक है, रिजेक्ट होनी ही होनी है। ये एम्प्लॉयमेंट ऑफिस की तरफ से मैसेज आते हैं कि your senior secondary application under Saksham Yuva scheme is rejected due to wrong lapse H R E X registration. आपने रिन्यू नहीं किया टाइम से तो यही होगा। कितनी बार बताएं भाई, पता क्या, जो अपने रेगुलर वीडियो देखते हैं बंदे उनको तो पता लग गया एक बार में ही। अब डेली डेली बताएंगे तो यार वो भी सोचेंगे यार ये तो हमें चीज़ का पता है। अब जो वीडियो नहीं देखते अब वो बंदे आएंगे, अगर वीडियो टाइम से देखते ना भाई तो कोई भी रिजेक्ट नहीं होने देता, सच्ची बता रहा हूँ मैं। जो हमें चीज़ पता है वो हम सभी को बताते आए हैं, और आज से नहीं, जब से Saksham YOJNA स्टार्ट हुई थी 2016 से, तब से बता रहे हैं, ठीक है। हमने भी चैनल 2017 में बनाया था, वो बात अलग है, ठीक है। तो इससे आगे वो चलते हैं। अब एक बार फाइल रिजेक्ट होने के बाद ये देखो कितने मैसेज आ गए, ये आ गया, ये भी आ गया, ये भी आ गया, कितने मैसेज आए हैं एक फाइल रिजेक्ट होने के बाद। ये लो भाई, भाई करनाल वालों का एक मंथ का अलाउंस आ गया है सितंबर का। भाई बहुत बहुत अच्छी बात है, आप लोगों का एक मंथ का अलाउंस आ गया है, दिलावर जांगड़ा जी ने सेंड किया। करनाल वालों का है एक मंथ का, अपना अपना चेकआउट मार लेना भाई, ठीक है। महेश जी का मैसेज भी आ चुका है कि राम राम सुमित भाई, हिसार वालों की प्लस टू की सैलरी आ गई। तो भाई प्लस टू वाले हिसार कैंडिडेट वाले, सिर्फ only plus two, graduation post graduation नहीं, सिर्फ प्लस टू वाले अपना अपना चेक कर लेना, एक मंथ के आपके नौ सौ रुपये आ चुके हैं अकाउंट में। ओके, ये जो नया भत्ता अपलोड होने के बारे में बोल रहे हैं बच्चे, ये नेक्स्ट मंथ पे बात चली गई। अब आज आज रुक जाओ, उसके बाद आप लोगों की नई सीट लिस्ट जनरेट होती है, उसके बाद आप आगे आप लोगों को अपडेट दिया जाएगा। थोड़ा दो दिन और रुको, ठीक है। ये लड़की बोल रही है कि भाई मैंने रजिस्ट्रेशन करवाया था, अब सक्षम आईडी कौन सी खुलेगी? रजिस्ट्रेशन नंबर चलेगा पुराना, लेकिन उसके आगे लगाना पड़ेगा जी एल आर बड़े अक्षरों में तीनों, और एक बीच वाला डैश, जैसे कि जी एल आर बीच वाला डैश, एक होता है नीचे वाला, नीचे वाला नहीं लगाना, ठीक है, बीच वाला डैश लगाना है। और फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा जो भी होता है उस, और फिर ईयर भी आएगा, उसमें दिखा रखा है आपने क्या क्या कैसे क्या क्या भरना है। ये मैंने वीडियो पहले बना तो रखी है, कितनी बार वीडियो बनाऊँ दोस्तों। ये, ये जी एल आर से आप ट्राई करो, जी एल आर से आपका आएगा, ठीक है। कौन से सन में फार्म भरा था वो भी आ-, आपको लिखना पड़ता है, ठीक है, वो लगाना पड़ेगा, उससे आपकी आईडी खुल जाएगी। ओके, अमरपाल सिंह सक्षम भत्ता अपलोड भिवानी, सुमित भाई जी सुमित श्योराण भिवानी का भत्ता अपलोड हो गया सितंबर का। किसी ने पहली बार पूरा नाम लिया सुमित श्योराण, <laughs> ठीक है, बहुत बहुत अच्छी बात है भाई, अपना अपना एक बार चेकआउट कर लेना, भत्ता अपलोड हो गया है, ठीक है। लेकिन होया है ये यस्टरडे, कल की डेट में, ठीक है। मैंने कल वीडियो नहीं बना पाया, शादी आजकल शादियों सीजन भरपूर मात्रा में चल रहा है, <laughs> ठीक है।
हिमांशु जी बोल रहे हैं भाई मेरे पास डिग्री नहीं है लेकिन सिक्स सितंबर की डीएमसी है, फार्म भरता। हाँ तो सिक्स की डीएमसी तो लगती है भाई, वही तो लगेगी कि वहाँ सारे क्लियर हो गया तो पता लग जाता है। डिग्री को जरूरत नहीं होती भाई, वो लगा दे, रिप्लाई बता दिया मैंने आप लोगों को, फार्म भरा जाएगा, ठीक है। और ज़्यादा फार्म अगर सब सच्ची बताऊँ तो अगर फार्म नहीं बनाता तो भाई आप छेड़ना मत, सौ रुपये या सत्तर रुपये या अस्सी रुपये जो भी लेता हुआ मेरे को नहीं पता। सीएससी से ये फार्म आप सीएससी से ही भरवाएं और आप बिल्कुल पास बैठ करके ही भरवाएं हर एक चीज़ आराम से। अगर आपको इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है तो भाई छेड़ मत दिए, SAKSHAM YOJANA में दोबारा से एंट्री नहीं हो पाएगी, पहले बता रहा हूँ। अमन, सक्षम योजना भत्ता वेरीफाई प्रॉब्लम, हेलो भाई कुछ तो बोलो क्या प्रॉब्लम है, रिप्लाई मी। क्या बताऊँ भाई, किस चीज़ का रिप्लाई बताऊँ। सात मंथ हो गए अपलोड नहीं हो रहा जींद डिस्ट्रिक्ट का। हाँ जींद डिस्ट्रिक्ट का अपलोड नहीं हो रहा भाई, लेकिन ये आपने मेल कब की है, ये आपकी मेल कब की है, ये ये कैसे कैसे मेल मैसेज आ रही है, तो पुराने मैसेज मेल मैसेज हैं ये तो। रिप्लाई मी सून, लेटेस्ट मैसेज तो ये है कि हेलो भाई कुछ तो बताओ क्या प्रॉब्लम है। वो तो आईडी देख के पता लगता है ना कि अगर आपके आईडी में दिक्कत तो ना है, दिक्कत नहीं है तो अगर जींद डिस्ट्रिक्ट का पूरे किसी का ही भत्ता नहीं आया है ना तो फिर आपका भी नहीं आया, जब आएगा साथ ही भत्ता अपलोड होएगा। और ये मैं बोल रहा हूँ कि एक बार मैंने यहाँ से राउंड लिया था हिसार से आगे कुरुक्षेत्रा यमुनानगर कैथल तक का, तो वो बोल रहे थे कि नेक्स्ट मंथ में बात चली गई है और अभी तक भत्ता अपलोड नहीं हुआ है, मैंने बताया था। और नेक्स्ट मंथ ही सैलरी का प्रोसेस उन्होंने बताया है। बाकी अब देखते हैं टाइम डेट क्या फिक्स रहती है, अभी तक कोई फिक्स नहीं हुआ है। जैसे ही होएगा मैं आप लोगों को पहले बता दूंगा कि हाँ अब आने वाली है। Telegram Group Join कर लेना, वहाँ पे मैं पहले बता देता हूँ कि हाँ भाई आज हो जाएगा, ठीक है। तब वो अपना अपना ग्रुप ज्वाइन कर लेना, मैं पहले बता दूंगा कि हाँ अब आने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट मेल है Pooja, please call me for Saksham related please भाई। अरे नहीं नहीं, अरे तो आप यहीं पे पूछ सकते हो मेरे को क्या प्रॉब्लम है, बच्चे भी तो मेल कर रहे हैं, आप भी मेल कर लो। नेक्स्ट मेल है November month allowance not updated, Alisha, बड़ा ज़बरदस्त नाम है Alisha. Dear Sumit sir, please check once my employment ID is correct और live but my November month allowance not show in list pending for. अच्छा अरे ये, अरे छोटी छोटी चीज़ों की टेंशन मत लिया करो भाई, ये तो कोई बड़ी बात ही नहीं है, तो नॉर्मल चीज़ है, अभी अपलोड नहीं हुआ है, ऐसी ऐसी चीज़ों की प्रॉब्लम, ये टेंशन मत लिया करो अलीशा जी, ठीक है। ये प्रॉब्लम असली मेन प्रॉब्लम ये होती है भाई, ये रज्जा खान जी ने जो भेजी है, सुमित ब्रो अटेंडेंस शो है पर मेरे जीरो कर दिए, क्या सिस्टम है समझ नहीं आया। ये बिल्कुल सही बात है भाई साहब, ये समझ से बाहर है। ये ऐसा नहीं है कि आपके यहाँ पर जीरो है तो आपके पैसे आ जाएंगे, जहाँ तक मेरे को लग रहा है कि यहाँ तक पैसे नहीं आएंगे आपको। अब आपको एम्प्लॉयमेंट ऑफिस जो आपका मेन है ना, कहाँ पर है झज्जर, उसमें जाओ डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में, और वहाँ पर जाकर ये कंफर्म करवाओ कि सर ये तो मेरी यहाँ पर सौ our verify कर दिया, यहाँ पर सौ our verify कर दिया, तो इसके छः हज़ार कहाँ पे गए ये, ये कहाँ पर गए? अगर नहीं आए तो चीज़ का जिम्मेवार कौन है भाई? अभी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस चले जाना, कहीं इसके इसके बाद में बिल बन जाए, फिर बाद में हो जाए, ठीक है। ये आज तीस नवंबर है, आज ही अपलोड हुए हैं ये तीस नवंबर को, ठीक है। तो इसमें आप देरी मत करना भाई साहब, क्योंकि यहाँ पे आप मिस्टेक में आ सकते हो। फिर उन्होंने वे बोलेंगे आपने तो पहले कर दिया, लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा ना कि इन्होंने ये अपलोड कर दिया ना, शायद ये अब चेंज करेंगे भी नहीं, या तो फिर आपने भाई काम किया है या नहीं किया, अब वो तो यही बताएंगे। लेकिन ये मिस्टेक है, ये बड़ी मिस्टेक है, छोटी मिस्टेक नहीं है ये, ये बड़ी मिस्टेक है। और ये सिर्फ और सिर्फ जहाँ पर आपका डिपार्टमेंट था वो भी ठीक नहीं कर सकता, ये एम्प्लॉयमेंट ऑफिस वाले ही ठीक कर सकते हैं अगर करेंगे तो, जो डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट ऑफिस है वो वाले ठीक करेंगे, बाकी यहाँ से नहीं होएगा कहीं से भी, ठीक है। वहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। अमित वर्मा कि भाई मैं हिसार डिस्ट्रिक्ट से हूँ, मेरा अभी तक वो वाला प्लस टू वाला भत्ता अपलोड नहीं हुआ। अभी अगर ये किसी का भी नहीं हुआ ना तो फिर आपका भी नहीं हुआ है। अगर मैं आगे वीडियो बनाऊंगा अब कल के बाद बहुत सारे भत्ते अपलोड होंगे, उसके बाद अपना अपना चेकआउट मारते रहना। जब भी मैं वीडियो बनाऊँ कि भाई इस डिस्ट्रिक्ट का भत्ता अपलोड हो गया है, तो उस टाइम पे सभी अपना अपना क्रॉस चेक कर लेना कि हाँ इस इस डिस्ट्रिक्ट का भत्ता अपलोड हो गया, उसमें आप अपना मैचिंग कर लेना। शायद डिस्ट्रिक्ट का भत्ता अपलोड हो और आपका भी नहीं हुआ है तो फिर आप डेंजर जोन में हो, ठीक है। अभी आपका मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, ये देखो कि आपका भत्ता जुलाई से बाद रुका हुआ है, ठीक है। अभी तक जीरो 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 है। पहले तो अपनी आईडी चेक करनी पड़ेगी क्योंकि ये काफ़ी लंबा प्रोसेस है। बाकी अभी कुछ डिस्ट्रिक्टों में लंबा प्रोसेस चल भी रहा है, ऐसी कोई खास बात नहीं है, अभी चल भी रहा है कि काफ़ी काफ़ी लंबा टाइम हो गया, पाँच पाँच सात सात मंथ हो गए जिनका भत्ता अपलोड नहीं हुआ है। अगर आपकी आईडी सही है फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट मंथ में हिसाब किताब क्लियर करवाएंगे। ओके दोस्तों, बाय बाय।